दोस्तों वंडर्टिक्स चैनल आज आपके लिए लाय है एक बहुती हेल्ट में एक वीडियो इसमें जैसा कि मैंने पहले की बार-बार अपने वीडियो इंके साइज किया है कि हेल्थ इस वेल्ड अगर आपके हेल्थ सही है तो सब कुछ सही है आप जिंदरी के किसी की मकाम पर दोस्तों जिसने मैंने बताया आज देखिए यह कितना अच्छा मोसन है भार भुआधार पिमा के अंदर पर साथ है और जैसा कि आपने एक मिशन दिया हुआ है जो मिशन अच्छी तरह से अपने हेल्थ में जो हमने प्रोमिस किया था क्या हम इतना भजन कम करेंगे क्या हम कर पाए क्या हमने एल्ट का अपना एक्सरसाइज सेडून बनाए योगा शेडूल बनाया अगर नहीं बनाया तो अभी भी अपने पास समय है कुछ वक्त जरूर निकल चुका है लेकिन अगर आज भी सोचें एक चोटा सा टार्गेल अपना बना कर चलिए स्पोज आपका वजन एक्टी गेजी है और आप उसको सेवेंटी गेजी ला सकते ह तो सब दस किलो वजन आपका बहुत ही अच्छी तरह से कम हो सबका है उसके लिए आपको सुबह जल्दी उचना पड़ेगा आप पांच बजे उठीए फ्रेश हुई है सुबह व्यूप वाटर लीजिए उसके बाद में आप अपना मेडिटेशन करिए फिस दे योगा करिए अपला भाती अनुलों विलों धस्त्रिगा फिक्स कर लीजिए एक घंटे के आस्पा फिर आप नीचे मैदान बर मौर्णी वाक कर लीजिए एक दिन आप लॉंग रनिंग 6-7 किलो मेटर कर सकते हां पर नेटेगे ऐसा करने के दिन का 10-11 बजे के आसपास आप स्प्राउट्स लीजिए स्प्राउट्स में मूं की दाल ब्लैक चना और और दूसर डाल मोट वगएरा आप ले सकते हैं उसमें खीरा ठमातर वगएरा काट लीजिए नमक मेच वगएरा दाल दीजिए उबाल लीजिए थोड़ी जेर उसे शांदा डहीं से उसको लीजिए एक देड़ बजे लंच कर लीजिए शाम को चार बजे फिर यही स्प्राउट्स शाम को आप फिर वापस आदा पोना गंटा खेल सकते हैं जो भी आपका इंडोर गेम है या इवनिंग वाग खाना खाने के बाद इस तरह करने के बाद कोई कि वजय नहीं बचेगी कि आपका वजय कमना हो बट वी हैव तू स्ट्रिक्टली फोलो दिस शेड्यू आप इसको वीपली बेस पर अपना वेट करिए डेली वेट करने की जोत नहीं है चपाती खाने में दोपैर को और शाम को आप नॉर्मल धंग से लीजिए और ये मौस है और इसके साथ साथ जब आपकी हेल्थ बढ़िया होगी तो बट में चुर्ण है कि आप अपने दूसरे रिजियोशन को भी पूरा कर पाएंगे मैंने आपको पहले अपने कुछ वीडियो में बताया है कि आप अपना बुक रीदिंस का बराबर शेडू लखिए आप प् सुबह का एगंटा जब आप बिल्कुल फ्रेश होते हैं और शाम को एगंटा अगर दो गंटा भी आप जॉब करते भी लगा दें तो कोई बड़ी बात नहीं है कि आप अपने बुक ना पढ़ पाएं और बुक पढ़ने का मतलब है दोस्तों कि यूर मेक यूर ब्रेंडि आप ब्रेंड अम्बेस्टर अपने आपके बन गए हैं किसी के मोहताज नहीं है कि कोई आपकी ब्रेंडिंग करें और फिर आप देखेंगे कि आप की बुक्स का जो निचोड है वो आपके अंदर से निखलेगा वेनेवर यू डिसकस होने ने डैम टॉपिक तो अपने को ज्यादा से ज्यादा हेल्फ पर ध्यान देना है और जो बाकी समय बचा है तीन महीने का इसमें पोरज जोर लगाईए ये वीडियो और मैं आपको बताऊं कि मैंने कल ही करीब आठ किलोमेटर की रेस दो लिए रेस का मतलब नोट वेरी फास्ट आयव कवर्ड अराउंड व अगर आपके इरादे बुलंद है आपका सेल्फ बिलीव है तो आप किसी भी हालत में एक्सरसाइजीज को नहीं छोड़ेंगे और दोस्तों अगर आप करते हैं तो आप अपने आसपास अपने सोसाइटी अपने परिवार के लिए सब के लिए एक प्रेड़ना का स्रोथ ब झाल आपके लिए ओूसाइऑ तो आपके लिए एक लिए टापके लिए इसा परिया आपके लिए हैं